जिस तरीके से अंग्रेजों को देश से निकाला गया था, उसी तरीके से भाजपा सरकार को भी देश से निकाला जाना चाहिए। ये हम नहीं कह रहे हैं, जो सड़कों पर बैठे किसान हैं वो ये बात कह रहे हैं। पूरी खबर हम आपको विस्तार से बताएँगे। नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। लगातार किसानों का आंदोलन आज ही के दिन 29 तारीख के दिन बड़ी बैठक होने वाली है, जिसमें किसान आज बैठ के निर्णय लेंगे कि दिल्ली कूच के लिए जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। और आज ही के दिन बड़ी बैठक हो रही है, उसी में जो किसान जो है वो ये कह रहे हैं कि जो भाजपा सरकार है उसको भी देश से निकाल देना चाहिए। जिस तरीके से अंग्रेजों को निकाला था उसी तरीके से भाजपा सरकार को भी देश से निकाल देना चाहिए, क्योंकि ये जो सरकार है सत्रह सत्रह दिन हो चुके हैं और अभी तक किसानों की नहीं सुनी गई है। लगातार बेहद कोशिशें करने के बाद भी जो किसान है दिल्ली कूच करने के लिए दिल्ली तक नहीं पहुँच पाए, क्योंकि जब जब वो कोशिश करते हैं जो सरकार द्वारा भेजी गई पुलिस है उसके द्वारा वो रोक दिए जाते हैं और लगातार उनके ऊपर फायरिंग की जाती है ताकि किसान जो है दिल्ली कूच करने के लिए ना आ पाए। इसी पे लगातार किसान जो है अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। MODI को बनाने वाला पंजाब है, जैसे अंग्रेजों को देश से निकाला गया था वैसे भाजपा को भी देश से निकलना पड़ेगा। भाजपा ने किसान को सबसे ज्यादा तंग किया, इतना तंग किसी सरकार ने किसान को नहीं किया। बुजुर्ग किसान खनौरी बॉर्डर, जो खनौरी बॉर्डर से एक बुजुर्ग किसान है वो ये लिख रहे हैं कि जिस तरीके से भाजपा सरकार जो है किसानों को तंग कर रही है, इतना तंग आज तक किसी सरकार ने या किसी ने भी नहीं किया गया होगा जिस तरीके से भाजपा सरकार ने किसानों को तंग किया है। पिछले साल जैसे पिछले पिछले किसान आंदोलन में जिस तरीके से 700 किसानों की मौत हुई थी, इस बार भी लगातार किसान जो है दिल्ली कूच के लिए जब भी जाते हैं उसमें से कोई ना कोई शहीद हो ही जाता है और उसी पर किसान जो है बोल रहे हैं कि भाजपा सरकार को भी निकाल देना चाहिए जिस तरीके से अंग्रेजों को निकाला गया था। किसान इस दुनिया के सबसे सहनशील और धैर्यवान कौम है। पूरी की पूरी फसल बर्बाद होने पर भी सब्र कर जाते हैं, लेकिन जब ये हक के लिए घर से निकल पड़ते हैं तो फिर खाली हाथ वापस नहीं जाते। या तो जीत के जावेंगे या फिर लाशें जावेंगे। अगर इसका अनुवाद करें तो सीधे तौर पर ये कह रहे हैं किसान, या तो जीत के जाएँगे या तो हमारी लाश जाएगी, लेकिन इस बार जो है हम अपना हक लेके ही जाएँगे। किसान की जब भी पूरी फसल जो है बर्बाद हो जाती है उसके बाद भी किसान सब्र कर जाता है, लेकिन जब जब ये अपने हक के लिए सड़कों पर आते हैं लेकिन उसके बाद भी सरकार इनकी नहीं सुनती है। इस बार जो है 29 फरवरी आज ही का दिन है, आज किसान जो है बड़ी बैठक होने वाली है। लगातार हम आपको अपडेट देते रहेंगे। जिस तरीके से पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि किस तरीके से किसानों ने जो फैसला लिया है कि 29 तारीख तक वो जो रुके रहेंगे और आज ही के दिन जो है बड़ी बैठक होगी, उसी में किसान जो है निर्णय लेंगे कि अगर उन्हें दिल्ली कूच के लिए जाएँगे कैसे जाएँगे। पूरे जो किसान नेता हैं सब लोग बैठ के ये निर्णय लेने वाले हैं। इस पे प्रवीण लिखते हैं, MSP की मांग के लिए किसान मजबूती के साथ शंभू बॉर्डर पर डटे हुए हैं। भारत सरकार इस आंदोलन को इलेक्शन के बाद तक चलाना चाहती है। किसान हार के नहीं जाएँगे। आंदोलन में आरएसएस के लोग भी मौजूद हैं।
इस टाइम पर उनकी रणनीति भी चल रही है। राकेश टिकैत राकेश टिकैत ये कह रहे हैं कि जो भाजपा सरकार है, जो सरकार है वो इसको इलेक्शन तक खींचने वाली है और इलेक्शन तक जो है वो उनकी मांगों को नहीं सुनेगी और लगातार जो है किसान भी डटे हुए हैं कि इस बार जो है हम अपना हक लेके जाएंगे। पिछली बार की तरह जो आश्वासन दे दिया गया था इस बार हम उनकी जुमलेबाजी में नहीं आने वाले हैं, क्योंकि लगातार ये भी कहा जा रहा है कि जो भाजपा सरकार है वो जुमलेबाज सरकार है, हर बार जो है जुमला दे देती है, लेकिन इस बार जो है किसान नहीं सुनने वाले, इस बार वो अपना हक लेके जाएंगे चाहे किसी भी तरीके से जाना पड़े। राजकुमार लिखते हैं, किसान आंदोलन के समर्थन में आज भारत आदिवासी पार्टी की तरफ से राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड एवं महाराष्ट्र के कई खंड मुख्यालय एवं जिला मुख्यालय पर ज्ञापन दिया गया। चौधरी सिमरन लिखते हैं कि मध्य प्रदेश का किसान इसलिए समृद्ध नहीं है क्योंकि यहाँ के किसान को कभी एमएसपी मिली ही नहीं। लोग कह रहे हैं कि ये किसान आंदोलन सिर्फ हरियाणा पंजाब का है। शंभू बॉर्डर पर चल रहे किसान आंदोलन में पहुंचे मध्य प्रदेश के किसान को सुनिए। उन्होंने एक वीडियो साझा करके इसमें लिखा है कि मध्य प्रदेश के किसान भी जो हैं शंभू बॉर्डर और लगातार सभी बॉर्डर पर बैठे हुए हैं, लेकिन लगातार जो लोग हैं वो कह रहे हैं कि सिर्फ पंजाबा, पंजाब और हरियाणा के किसान ही क्यों आ रहे हैं इस तरीके से सड़कों पर बैठे और अपनी मांगों को लेकर। लेकिन इस वीडियो में साफ-साफ पता चल रहा है कि किस तरीके से मध्य प्रदेश के किसान भी अब आ रहे हैं और लगातार अलग-अलग राज्यों से किसान आ रहे हैं अपनी मांगों को लेकर और सड़क पर बैठ रहे हैं और भाजपा सरकार से लगातार यही गुहार लगा रहे हैं कि एमएसपी उनको क्यों नहीं दे दी जाती, एमएसपी दे दी जाए तो ये सारा मामला यहीं खत्म हो जाएगा और हम, हमारी मांगों को सुन लिया जाए। 20 किलोमीटर पैदल चलकर हजारों किसान साथियों के साथ जिलाधिकारी प्रयागराज मुख्यालय पर किसान मजदूर की समस्याओं को लेकर पंचायत शुरू। जब तक समाधान नहीं होगा हम डीएम साहब के मुख्यालय पर डटे रहेंगे। न्यूज 24 लिखता है कि मौत के 9 दिन बाद निकली युवा किसान शुभकरण सिंह की शव यात्रा। खनौरी बॉर्डर पर शुभकरण सिंह के पार्थिव शरीर को श्रद्धांजलि दी गई। मतलब सोचिए 9 दिन बाद, 9 दिन बाद निकाली गई है शव यात्रा। लगातार वो वहीं पर थे जहां पे उनकी शहीदी दी गई थी। इसी किसान आंदोलन में लगातार लोगों की जानें जा रही हैं, लेकिन फिर भी जो भाजपा सरकार है उसको अभी तक ये समझ नहीं आ रहा है कि हमें उन, जो किसान जो सड़कों पर बैठे हुए हैं हमें उनकी मांग जो है मान लेनी चाहिए। वो अपने लोकसभा चुनाव की तैयारी में लगी हुई है, चुनाव से पहले लग नहीं रहा है कि वो अ, किसानों की सुनने वाली है, क्योंकि लगातार राकेश टिकैत जो इस पे, अ, एक्स पे पोस्ट करके बोल रहे हैं कि ये जो आंदोलन है ये लगातार इलेक्शन के बाद तक चलने वाला है, जब तक इलेक्शन समाप्त नहीं हो जाएंगे लग नहीं रहा है कि सा-, जो भाजपा सरकार है वो इस मूड में है कि एमएसपी दे देगी और उनकी मांगों को सुन लेगी। स्मृति ईरानी भी इस पे लिखती हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI जी ने पीएम किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत आज 9 करोड़ से अधिक अन्नदाताओं को 16वीं किस्त के रूप में 21,000 करोड़ से अधिक राशि डीबीटी के माध्यम से हस्तांतरित की। हैशटैग पीएम किसान योजना के तहत अब तक तीन लाख करोड़, तीन लाख करोड़ से अधिक की राशि देश के करोड़ों अन्नदाताओं को आर्थिक सहायतार्थ दी गई है। सभी लाभार्थी किसान भाइयों एवं बहनों को हार्दिक बधाई एवं राष्ट्रीय सेवक MODI जी को आभार।
यहाँ पे वो किसान भाइयों को और जो MODI जी को आभार प्रकट कर रहे हैं कि उनको जो है राशि दे दी गई है, तीन लाख करोड़ तक की राशि मिल मिल गई है। अगर ये राशि किसानों तक पहुंच गई होती तो शायद आज किसान जो है सड़कों पर अपनी मांगों को लेकर नहीं बैठे होते। क्या स्मृति ईरानी को ये नहीं दिख रहा है जो पिछली पिछली बार के किसान आंदोलन की तरह इस बार दोबारा किसान सड़कों पर बैठे हुए अपनी मांगों को लेकर, और वो ये चीजें ट्वीट करके बोल रही हैं कि बधाई दे रही हैं किसानों को कि जो है उनको राशि दे दी गई है और इस तरीके की चीजें नरेंद्र MODI को बधाई दे रही हैं। तो स्मृति ईरानी के ये एक्स पे पोस्ट करने के बाद सवाल यही उठ रहा है कि अगर इतने लाभार्थी हैं किसान, किसानों को सारी जो है आर्थिक सहायता दे दी गई है तो वो किसान जो है सड़कों पर क्यों बैठे हैं? क्या स्मृति ईरानी को जो किसान सड़कों पर बैठे हैं वो नहीं दिख रहा है? उन्हें सिर्फ ये दिख रहा है कि उनको आर्थिक मदद दे दी गई है और तमाम चीजें इसमें यही नजर आ रही हैं कि क्या स्मृति ईरानी को नहीं दिख रहा है कि जो किसान जो है सत्रह दिनों से सड़कों पर एक बार फिर बैठे हुए हैं, किसान आंदोलन 2.0 का नाम देके दिल्ली चलो मार्च लेके, दिल्ली चलो मार्च का नारा देते हुए वो सड़कों पर बैठे हुए हैं, लेकिन स्मृति ईरानी को ये सब चीजें नहीं दिख रही। दूसरी तरफ वो ये सब चीजें पोस्ट करके बधाई दे रही हैं किसानों को और लगातार नरेंद्र MODI को कि किसानों के लिए हमने ये सब चीजें कर दी हैं, लेकिन नजर नहीं आ रही है। अगर नजर आ रही होती तो किसान जो है वो अभी तक सड़कों पर नहीं बैठे होते, वो अपने खेती में जाके, गाँव में जाके खेती कर रहे होते। तो आज ही के दिन किसान जो है बड़ी बैठक जो है वो होने वाली है, जो पूरा फैसला जो आएगा हम आपको आगे की अपडेट दे दे रहेंगे। बाकी इस पूरी बातचीत पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। धन्यवाद।